वही सब्जियाँ खाते खाते हो गए हैं बोर, तो कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं तो आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ हरी मिर्ची की बहुत ही स्वादिष्ट और चटपटी सी ये सब्जी जो आप सभी को बहुत ही पसंद आने वाली है। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना और kitchen Handi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो इस सब्जी को बनाने के लिए हमने लिया है पाव किलो हरी मिर्च। तो चलिए पहले इस डंठल को निकाल देते हैं। ये वाली जो बड़ी वाली हरी मिर्च आती है ना, ये ज़्यादा तीखी नहीं होती है। यदि आपको बिल्कुल तीखा नहीं चाहिए तो इसको इस तरीके से हम फाड़ करके इसके अंदर के जो बीज है ना वो निकाल देंगे। जब बीज निकल जाएंगे तो इसका जो तीखापन है ना वो भी निकल जाएगा। तो ये वही मिर्ची है जिससे हम ना पकौड़ियाँ भी बनाते हैं। तो इस मिर्ची को ना इस तरीके से हम ना इसके अंदर के बीज निकाल देंगे और इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लेंगे, ज़्यादा छोटा इसे कट नहीं करना है। तो इस तरीके से हमने ना इसको सारे के सारी मिर्ची जो है वो कट कर ली है। तो चलिए अब ना एक कढ़ाई लेते हैं, इसको गैस पे रख देंगे और इस पर तीन बड़े चम्मच हमने सरसों का तेल डाल दिया है। जब तेल बढ़िया सा गर्म हो गया तो इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। जब जीरा अच्छे से तड़कने लगेगा ना तो इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसको हमने ना बारीक कट कर लिया है और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि प्याज का जो कलर है ना हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए। प्याज का जो कलर है ना वो हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे तब तक पकाना है जब तक कि इसका जो कच्चापन है ना वो ना निकल जाए। अब हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर। इन सबको ना हमें लो फ्लेम पे इसे हमें इसको हल्का सा ना इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च जो हमने काट के रखी है ना मोटी मोटी सी, उसे हमने इसमें डाल दिया है और अच्छे से इसे हमें कर लेना है मिक्स। तो ये जो रेसिपी है ना आपको बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। कम से कम हफ्ते में तो आप इसे दो बार बना के ही खाएंगे, ये इतनी बढ़िया और इतनी चटपटी सी बनती है। तो चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक और इसे भी हमें ना अच्छे से इसके साथ में मिक्स कर लेना है और दो मिनट इसी तरीके से हमें इसे पका लेना है ताकि हमारे जो ये मसालों के साथ में हमारी जो मिर्ची है ना ये हल्की सी भून जाए। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप पानी और इसे अच्छे से ना हमें मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं अभी हमारी जो सब्जी है ना देखने में कितनी बढ़िया लग रही है। जब ये बनके तैयार होगी तो और बढ़िया लगेगी। आधा छोटा चम्मच हमने इसमें गरम मसाला डाल दिया है और इन सबको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो चलिए अब ना हम इसे ढक्कन लगा देते हैं और ढक करके इसे पाँच मिनट लो फ्लेम पे पकने देंगे। तो पाँच मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं हमारी सब्जी का जो कलर है ना बहुत ही बढ़िया आया है। वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो या फिर आप मेरे चैनल पे नए हैं ना तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए अब इसमें डाल देते हैं चार बड़े चम्मच दही। तो मैंने ये गाढ़ी दही का इस्तेमाल किया है, पानी वाली जो दही है ना यानी पानी वाले पार्ट का हमने इस्तेमाल नहीं किया है। हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, बिल्कुल अपने गैस का फ्लेम लो करके बिल्कुल कम आंच पे इसे मिक्स करिएगा, नहीं तो दही जो है वो फट जाएगी। तो हमने गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करके इसको कंटिन्यू चलाते हुए हमने दही को इसमें मिक्स कर लिया। और आप देख सकते हैं हमारी जो दही वाली जो mirchikisabji है ना बहुत ही बढ़िया लग रही है देखने में। तो इसको हमें इस तरीके से दो मिनट इसे पका लेना है लो फ्लेम करके। तो अब हम इसे ढक करके दो मिनट इसे पकने देंगे। दो मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ, आप देख सकते हैं जो इसके अंदर का जो तेल है ना वो ऊपर आ चुका है, यानी हमारी जो सब्जी है बहुत ही बढ़िया सी पक चुकी है। तो हमने इस तरीके से इसे मिक्स कर लिया है। तो आपने देखा कि इस सब्जी को बनाने में ना ज़्यादा समय भी नहीं लगा है। तो चलिए इसके स्वाद को बढ़ाने के लिए इसमें डाल देते हैं बारीक कटा हुआ ढेर सारा हरा धनिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी सब्जी जो है वो हो चुकी है रेडी। तो चलिए अपने गैस का फ्लेम अब बंद कर देते हैं और इसको मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ कि हमारी सब्जी जो है वो कैसी बन के तैयार हुई है। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही यमी रेसिपी। तो इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर करिएगा। कश्मीरी लाल मिर्च जो है ना वो तीखी नहीं होती है, सिर्फ सब्जी में कलर के लिए यूज़ की जाती है। यदि आपको थोड़ा तीखा चाहिए सब्जी में ना तो आप इसमें लाल मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप हरी मिर्च पीस करके भी आप डाल सकते हैं अदरक लहसुन के साथ में, तो आपको हल्का सा तीखापन मिल जाएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स इसी तरीके की यमी और सिंपल रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.